नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? 16 अक्टूबर 2022 के डेली न्यूज़ एनालिसिस और science and take analysis में आपका स्वागत है। संडे है तो आज लेक्चर थोड़ा सा लेट है, हो ही जाता है संडे को लेट, सॉरी फॉर that. चलिए बिना समय किए आगे चलते हैं। जीएन साईं बाबा को बॉम्बे हाई कोर्ट ने छोड़ दिया था, एक्विट कर दिया था on technical grounds. Technical grounds मतलब यूएपीए के अंदर जो कन्विक्ट किया गया जीएन साईं बाबा को, तो कुछ प्रोसीजरल लैप्सेस थे, उसके चलते बॉम्बे हाई कोर्ट ने उनके कन्विक्शन को सेट असाइड कर दिया। लेकिन महाराष्ट्र की सरकार दौड़ी दौड़ी पहुँची सुप्रीम कोर्ट के पास और सुप्रीम कोर्ट ने इस जो एक्विटिंग का जो प्रोसीजर था ना बॉम्बे हाई कोर्ट का, इसको नलीफाई कर दिया। मतलब जीएन साईं बाबा नागपुर सेंट्रल जेल में ही रहेंगे। तो इस टॉपिक को मैं सही तरीके से समझाऊँगा। फिर US India trade policy forum 8 नवंबर को होगा, इससे क्या कॉम्प्रिहेंसिव मिलने वाला है इसकी बात करेंगे। अंडर ग्रेजुएट और post graduate medical college India में सबसे ज्यादा है तमिलनाडु, उत्तर प्रदेश में। तो मेडिकल एजुकेशन के रिस्पेक्ट में बातचीत होगी। नील कुरुंजी की 6 वैरायटीज सांथापारा रीजन वेस्टर्न घाट से मिली, इसकी बात करेंगे। और वाइल्ड लाइफ डिप्लोमेसी, तो भैया जानवर जीव जंतुओं को एक जगह से दूसरी जगह ट्रांसफर करना, तो उस कंटेक्स्ट में गौर्स को, बाइजन्स को ट्रांसफर किया जा रहा है, जो गाय जैसे जानवर होते हैं इनको ट्रांसफर किया जा रहा है इंडिया से श्रीलंका। एक ऐसे प्रपोजल आया था श्रीलंका की तरफ से, भारत सरकार उस पर स्टडी कर रही है, इसको देखेंगे। Science & Technology के फील्ड में भी हम कुछ न्यूज देखेंगे, जैसे कि अंग्रेजी से 5 इंडियन भाषा में ओवरऑल टेक्नोलॉजी कोर्सेज को ट्रांसफर किया जा रहा है। तो टेक्नोलॉजी कोर्सेज 5, मतलब इंग्लिश में अवेलेबल है, उनको 5 इंडियन भाषाओं में ट्रांसफर करना है, इसके बारे में बात करेंगे। एनपीटेल के कोर्सेज, स्वयं पोर्टल के कोर्सेज की बात हो रही है। फिर neutralising antibody against SARS CoV two variants, इसमें मोनोक्लोनल एंटीबॉडी किस प्रकार से पोटेंट है, क्या लेटेस्ट साइंटिफिक डिस्कवरी है, इसकी बात करेंगे। नए फॉर्म्स के बारे में कुछ सीखना है, इसके बारे में बात करेंगे। अंडमान एंड निकोबार आइलैंड्स में, मतलब ये जो नारकोंडम में नई श्रू स्पीशीज मिली थी उसके रिस्पेक्ट में एक आर्टिकल है, इसको देखेंगे। ओवरऑल 3 और छोटे-छोटे आर्टिकल्स है। रैट के अंदर ह्यूमन टाइप का एक ब्रेन डाल देना, इससे रिलेटेड एक आर्टिकल है। पाकिस्तान के फ्लड से रिलेटेड एक आर्टिकल है। तो ऐसे मिसलेनियस 6 से 7 news science and tech section की भी डिस्कस होगी। वर्ड ऑफ द डे देख लेते हैं। Easy does it. Easy does it मतलब आराम आराम से करो। जैसे कि फॉर एग्जाम्पल आप गाड़ी चला रहे हो और आपके फादर आपको टोक दें, इजी डज इट मतलब कि बहुत तेज गाड़ी मत चलाओ, किसी भी गाड़ी को केयरफुली करो, किसी भी टास्क को केयरफुली करो, स्लोली करो। मैंने गाड़ी चलाने के रिस्पेक्ट में आपको एक एग्जांपल दे दिया है। बेसिकली अगर आप किसी एक टास्क को कह रहे हो और आपको कोई दूसरा यहाँ पे आके सजेशन दे कि भाई धीरे धीरे करो, आराम आराम से करो, तो वो डिनोट किया जाता है इजी डज इट से। इजी डज इट एक फ्रेज भी कह सकते हो जिसका एक पर्टिकुलर मतलब होता है कि किसी भी टास्क को धीरे करिए, केयरफुली करिए। आगे बढ़ने से पहले वीडियो पे लाइक का बटन दोस्तों, चैनल को अब तक शेयर और सब्सक्राइब नहीं किया कर लीजिए, इंस्टाग्राम पे फॉलो कर लीजिए, आपके साथ जुड़ने की कोशिश करता हूँ, Telegram Group ज्वाइन कर लीजिए, वहां पे आपको लेक्चर की पीडीएफ और लेक्चर की नोटिफिकेशन दोनों मिल जाएगी। तो do share the video on social media handles, क्योंकि इससे क्या है कि और लाइक और कमेंट करने से वीडियो का एंगेजमेंट बढ़ता है, यूट्यूब का एल्गोरिथम इसको और रिकमेंड करता है। तो पहली news, GS paper 2, judiciary challenges to internal security, Supreme Court suspends Bombay High Court order acquitting GN Sai Baba and others.
तो भैया सैटरडे को सुप्रीम कोर्ट की एक स्पेशल हियरिंग हुई और उसमें बॉम्बे हाई कोर्ट का जो डिसीजन था कि जीएन साईं बाबा, जो कि एक 55 साल के व्हील चेयर पे बैठने वाले एकेडमिक है, जो कि पहले दिल्ली यूनिवर्सिटी में प्रोफेसर थे, इनको बॉम्बे हाई कोर्ट ने छोड़ दिया था। मॉइस्ट लिंक के चलते unlawful activities prevention code act के अंदर इनको उठाया गया था। ऐसा बताया जा रहा था कि बहुत सारे मॉइस्ट ऑर्गेनाइजेशन के सरगना के साथ इनके लिंक हैं और मॉइस्ट की वायलेंट एक्टिविटीज में बहुत ही प्रोएक्टिवली जीएन साईं बाबा इन्वॉल्व है। तो इनको क्रिमिनली प्रोसिक्यूट किया गया। 2014-13 के लगभग इनको अरेस्ट किया गया था, 2017 में इनको कन्विक्ट किया गया, ठीक है ना। बॉम्बे हाई कोर्ट ने इनकी बेल पिटीशन को 2020 में रिजेक्ट किया, लेकिन अभी बॉम्बे हाई कोर्ट ने इनको एक्विट कर दिया, बेल पिटीशन नहीं, अभी रिसेंटली बॉम्बे हाई कोर्ट ने छोड़ दिया इनको, बाइज्जत बरी कर दिया। क्यों? क्योंकि यूएपीए के अंदर प्रॉपर सैंक्शन के बिना इनको प्रोसिक्यूट किया गया। अब बहुत ज्यादा टेक्निकल डिटेल्स में नहीं जाऊंगा। देखिए होता क्या है कि जब भी किसी पर्टिकुलर एक्ट के अंदर आप किसी इंडिविजुअल के अगेंस्ट कोई क्रिमिनल चार्जेस लगा रहे हो तो उस केसेस में कुछ प्रायर सैंक्शंस आपको लेनी पड़ती है। तो कुछ टेक्निकल, टेक्निकल इरेगुलरिटी हुई थी उस समय पर अथॉरिटी से, और उन टेक्निकल इरेगुलरिटी के बेसिस पे जीएन साईं बाबा को बॉम्बे हाई कोर्ट ने एक्विट कर दिया। जैसे ही एक्विटिंग हुई वैसे दिमाग खराब हो गया किसका, महाराष्ट्र की सरकार का, और महाराष्ट्र की सरकार दौड़ी दौड़ी पहुंची सुप्रीम कोर्ट के पास। सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया के सामने एक स्पेशल हियरिंग सेशन की डिमांड की गई, पर चूंकि फ्राइडे को वो अपनी सीट पर से उठ चुके थे तो ये स्पेशल हियरिंग हुई सैटरडे को। और उस स्पेशल हियरिंग में justice M R Shah and Bela Tiwari Trivedi, इन्होंने क्या बोला कि as far as terrorist activities are concerned the brain plays a very important role. मतलब अब क्या है ना कि ओवरऑल साईं बाबा साहब को डिफेंड कर रहे हैं सुप्रीम कोर्ट में सीनियर एडवोकेट आर बसंत साहब। सीनियर एडवोकेट आर बसंत साहब का यह बोलना है कि मिस्टर साईं बाबा 90% फिजिकली डिसेबल्ड हैं और दिल्ली यूनिवर्सिटी ने इन्होंने एक रिस्पेक्टेबल लाइफ जी है एज अ प्रोफेसर। तो चूंकि ये ओवरऑल फिजिकली डिसेबल्ड हैं तो अगर आपको इनको रखना है तो आप इनको हाउस अरेस्ट में रख लो, इनको जेल में एक्चुअली में मत डालो, ठीक है ना। If you want to keep him arrested at least keep him in house arrest. फिर अब इसको रिस्पॉन्ड करते हुए महाराष्ट्र की सरकार के लिए लड़ रहे थे सॉलिसिटर जनरल तुषार मेहता साहब। सॉलिसिटर जनरल तुषार मेहता साहब यहां देखो क्या बोल रहे हैं, these request are coming very frequently from Naxals, specially urban Naxals, allow me house arrest. In UAPA offences, accused have to be kept confined. You don't need to go somewhere to stab someone. You don't need to go somewhere to shoot someone. House arrest is never an option. मतलब सॉलिसिटर जनरल तुषार मेहता साहब बोलते हैं अर्बन नक्सल्स। अब आप अर्बन नक्सल्स किसको बोलोगे दोस्तों?
एक तो वो नक्सल्स होते हैं, नक्सलवादी होते हैं जो कि जंगलों देहातों में छुप छुप के अटैक करते हैं, सीधे सीधे वायलेंट एक्टिविटीज में इन्वॉल्व होते हैं। दूसरे होते हैं अर्बन नक्सल्स, कि वो सीधे सीधे वायलेंट एक्टिविटी में इन्वॉल्व नहीं है, पढ़े लिखे हैं, बट अर्बन इलाकों में रह के क्लैंडेस्टाइन तरीके से रूरल नक्सल्स को सपोर्ट दे रहे हैं, सीधे सीधे वायलेंस नहीं कर रहे हैं। तो ये जो पर्टिकुलर इंडिविजुअल है साईं बाबा, ये अर्बन नक्सल की कैटेगरी में आ जाते हैं। तो अब अर्बन नक्सल आए दिन स्पेसिफिकली हाउस अरेस्ट की और ओवरऑल कह लो यू नो मतलब इस प्रकार की रियायत मांगते रहते हैं, क्योंकि जब एक बार अथॉरिटी के घेरे में आ गए, अनलॉफुल एक्टिविटीज प्रिवेंशन एक्ट के घेरे में आ गए, तो फिर बचाने वाला कोई माई बाप नहीं होगा। तो उस केस में फिर इनको बचना है, बचना क्या है, तो क्या किया, हाउस अरेस्ट मांग लिया। तो बेसिकली यहाँ पे जो बसंत साहब लॉयर हैं साईं बाबा के, वो वो क्या बोल रहे हैं कि my lord, I am making a humanitarian request on medical grounds. I am willing to abide by any condition. He does not have any criminal antecedents, not even a prosecution. Besides being 90% disabled, he has multiple other elements. मतलब 90% डिसेबल्ड है साईं बाबा जी, और भी बहुत से एलिमेंट्स है, कोई भी पहले क्रिमिनल एंटीसीडेंट नहीं है, किसी भी पर्टिकुलर केस में इनको फंसाया नहीं गया है, तो कम से कम हाउस अरेस्ट तो आप दे सकते हो। लेकिन इसके बिल्कुल अगेंस्ट बात की सॉलिसिटर जनरल तुषार मेहता साहब ने। उन्होंने बोला कि हाउस अरेस्ट के अंदर भी क्लैंडेस्टाइन एक्टिविटीज चलाई जा सकती हैं, किसी पर्टिकुलर ऑर्गेनाइजेशन मूवमेंट को लीड किया जा सकता है। तो उसके अगेंस्ट में फिर बसंत साहब ने बोला कि ठीक है भाई, टेलीफोन की लाइन काट दो, उसके घर के बाहर गार्ड्स डिप्लॉय कर दो, बट कम से कम हाउस अरेस्ट तो दे दो। अब ओवरऑल देखिए, ये बात तो बिल्कुल सही है कि कुछ प्रोसीजरल लैप्सेस तो हुए थे अथॉरिटीज से जब प्रोसिक्यूट किया जा रहा था जीएन साईं बाबा को इस पर्टिकुलर केस में। मई 2014 में इनको अरेस्ट किया गया था और 2017 में इनको लाइफ इंप्रिजनमेंट की सजा दी गई। ठीक है, तो ये जो जीएन साईं बाबा थे, इनके ऊपर जब इल्जाम लगाया गया, प्रोसिक्यूशन हुआ, जब कोर्ट में केस एडमिट हुआ, तो सैंक्शन नहीं थी प्रोसिक्यूशन की, और इनके साथ साथ जो बाकी लोग थे जो कि इनके इशारों पे काम कर रहे थे, उनका भी सैंक्शन प्रॉपर तरीके से कॉम्पिटेंट अथॉरिटी से नहीं लिया गया। तो कुछ टेक्निकल लैप्सेस निकल आए प्रोसिक्यूशन में। उन टेक्निकल लैप्सेस के आधार पर ये जो इंडिविजुअल्स थे, ये बॉम्बे हाई कोर्ट से अपने आप को एक्विट करवा ले गए। लेकिन फिर यहाँ पे इन्वॉल्वमेंट आया महाराष्ट्र की सरकार का, और महाराष्ट्र की सरकार को रिप्रेजेंट करते हुए जो सॉलिसिटर जनरल है तुषार मेहता साहब, इन्होंने क्या बोला, इन्होंने बोला कि भाई section 465 of the criminal procedure code के बेसिस पे यहाँ पे डिसीजन लेना चाहिए। अब सेक्शन 465 देखिए, फाइंडिंग और sentence when reversible by reason of error omission regularity. मतलब कि क्या आप किसी पर्टिकुलर सेंटेंस को on account of any error omission या इरेगुलरिटी रिवर्स कर सकते हो? तो देखो क्या लिखा है, subject to the provision hereinbefore contained, no finding, sentence or order passed by a court of competent jurisdiction shall be reversed or altered by a court of appeal.
confirmation or revision on account of any error, omission or irregularity in the complaint, summons, warrant, proclamation, judgment or other proceedings before or during trial or in inquiry or other proceedings under this court or any error or irregularity in any sanction or procedure unless in the opinion of the court a failure of justice has in fact occasioned thereby. ये जो आखिरी लाइन है ना, unless in the opinion of that court a failure of justice has in fact been occasioned thereby, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। मतलब कि मेरिट पे जस्टिस हुआ है कि नहीं हुआ है। जीएन साईं बाबा को प्रोसिक्यूट किया गया, क्यों? क्योंकि इनके माओइस्ट नक्सलवादियों के साथ लिंक है और ये वायलेंस करवा रहे हैं। अब इनके प्रोसिक्यूशन के समय पे जो प्रोसीजरल लैप्सेस हुए कि हाँ भाई जो प्रॉपर सैंक्शंस, जो प्रॉपर अथॉरिटी से परमिशन थी वो नहीं ली गई, तो नो डाउट जो प्रोसेस था उस प्रोसेस की मोडस ऑपरेंडी को वायलेट किया गया। लेकिन जब इनके ऊपर इल्जाम लगाया गया, इनको प्रोसिक्यूट किया गया, तब सारे इल्जाम प्रूव हुए। ये बात प्रूव हुई कि जीएन साईं बाबा नक्सलवादी की वायलेंट एक्टिविटीज में इन्वॉल्व थे, तो इनको सजा देके जस्टिस सर्व हुआ है। तो अगर किसी केस के फाइनल जजमेंट में जस्टिस सर्व हुआ है तो प्रोसीजरल लैप्सेस के आधार पर आप उस जजमेंट को रिवर्स नहीं कर सकते। ये सेक्शन 465 कह रहा है और सेक्शन 465 को ही कोट कर रही है यहाँ पे महाराष्ट्र सरकार through solicitor general Tushar Mehta. मतलब क्लियर कट तरीके से साईं बाबा और बाकी लोगों ने sovereignty and integrity of India को तोड़ने की कोशिश की, पार्लियामेंट्री फॉर्म ऑफ डेमोक्रेसी को हटाने की कोशिश कर रहे थे, ग्राउंड लेवल पे नक्सल कमांडर्स के साथ कोऑर्डिनेट कर रहे थे, वो जो वायलेंस करते हैं, लोगों को मारते हैं, हमारी आर्म्ड फोर्सेस को मारते हैं, तो इसलिए जीएन साईं बाबा को छोड़ा नहीं जाएगा, वो जेल में ही रहेंगे। अभी के लिए सुप्रीम कोर्ट ने जजमेंट दे दिया। जो एक्विटल का ओवरऑल डिसीजन लिया गया था बॉम्बे हाई कोर्ट के द्वारा, इसको यहाँ पे ओवरटर्न कर दिया गया। ठीक है, मतलब अब नागपुर जेल में ही रहने वाले हैं कौन? साईं बाबा जी। हाउस अरेस्ट तक की परमिशन भी नहीं दी गई है। फिर अगला भाई US India trade policy forum set for November 8, modus outcomes likely. GS paper 2 bilateral agreements involving India's interest में न्यूज आपको काम आएगी। तो US India trade policy forum को शेड्यूल किया गया है 8 नवंबर को वॉशिंगटन डीसी में। अब देखिए कुछ हफ्ते ही बचे हैं इस US India trade policy forum की मीटिंग होने में, लेकिन अभी जो इनिशियल सिग्नल्स ये निकल के आ रहे हैं कि इस मीटिंग में ज्यादा कुछ होने वाला नहीं है। कुछ बहुत ज्यादा आप कह लो यू नो बड़ी डील हो जाए साइन, कुछ इस टाइप का नहीं होने वाला है। बहुत ही मॉडेस्ट और इंक्रीमेंटल प्रोग्रेस इस पर्टिकुलर मीटिंग में होने वाली है। रीजन बीइंग कि इंडिया और यूएस का जो पॉलिसी स्ट्रक्चर है, जो इकोनॉमिक डिफरेंस है वो बड़ा है। देखिए नो डाउट इंडिया की इकोनॉमी बहुत तेजी से बढ़ रही है, बट इंडिया डेवलपिंग इकोनॉमी है और यूएस एक डेवलप्ड इकोनॉमी है। इंडिया की पॉलिटिकल प्रायोरिटीज अलग हैं, यूएस की पॉलिटिकल प्रायोरिटीज अलग हैं। इंडिया में भी 2024 में जनरल इलेक्शन है, यूएस में भी जनरल इलेक्शन है, प्रेसिडेंट साहब चुने जाएँगे उनके।
और सबसे खास बात यह है कि ट्रेड प्रायोरिटीज भी अलग है। इंडिया की ट्रेड प्रायोरिटीज अलग हैं, यूएस की ट्रेड प्रायोरिटीज अलग हैं, तो बहुत बड़े डिफरेंसेस हैं। इसलिए US India trade policy forum एक लिमिट के आगे निगोशिएट नहीं कर पा रहा। अब इससे पहले जो मीटिंग हुई थी twelfth US India trade policy forum की, वो हुई थी नवंबर 2021 में, और इससे पहले जो हुई थी वो 2017 में हुई थी। नवंबर 2021 वाली मीटिंग चार साल के गैप के बाद हो रही थी और उसमें कुछ चीजें अच्छी हुई थी, जैसे कि फॉर एग्जाम्पल इंडियन मैंगोज ये भाई यूएस में जाने लगे थे, पोमाग्रेनेट एरल्स इंडिया के ये यूएस में जाने लगे थे, फिर जो यूएस की चेरीज थी वो इंडियन मार्केट में आके बिकने लगी। तो ये सब कब हुआ? जब नवंबर 2021 में दिल्ली में बारहवीं टीपीएफ हुई। अब वॉशिंगटन डीसी में तेरहवीं टीपीएफ होने वाली है आठ नवंबर 2022 को। अब इंडियन सेक्टर क्या रिक्वेस्ट कर रहा है कि भाई यूएस के सर्विस सेक्टर में हमें थोड़े कंसेशंस दिए जाए। यूएस वाला क्या चाहता है कि इंडिया ज्यादा मार्केट एक्सेस दे यूएस को, साथ साथ पॉलिसी इन्वायरमेंट जैसे कि इंडिया के डाटा लॉस और ओवरऑल इंडिया का कंपटीशन लॉ, जैसे कंपटीशन कमीशन ऑफ इंडिया इस समय पे काफी एक्टिव हो रखा है, तो किसी भी प्रकार की मोनोपोलिस्टिक ट्रेड प्रैक्टिसेस के अगेंस्ट अटैक कर रहा है, तो इससे सिर्फ चाइनीज कंपनी नहीं यूएससी कंपनीज को भी नुकसान पहुँच रहा है। दूसरा, हमारी भारत सरकार में नरेंद्र मोदी जी ने और जो भी बाकी पॉलिसी डिसीजन निकाले गए हैं प्रेजेंट सरकार के द्वारा, उसमें क्या है कि भाई डाटा को लेके बहुत स्ट्रिक्ट रही है सरकार। जैसे कि फॉर एग्जांपल इंडियन सिटीजन्स के डाटा को अगर कोई बाहर की मल्टीनेशनल कंपनी इस्तेमाल करती है तो उस डाटा का क्लाउड सर्वर इंडिया के अंदर होना चाहिए। फॉर एग्जाम्पल गूगल का एक मैकेनिज्म है गूगल पे, व्हाट्सएप का एक मैकेनिज्म है व्हाट्सएप पे। इन सब चीजों से आप पेमेंट ट्रांसफर कर सकते हो। लेकिन ओवरऑल अगर ये कंपनियाँ इंडिया के अंदर ऑपरेट कर रही हैं तो गूगल पे, व्हाट्सएप पे के अंदर इंडिया के अंदर जितने भी पेमेंट्स होते हैं, जो भी इससे एसोसिएटेड डाटा कलेक्शन होता है, उसका क्लाउड सर्वर इंडिया के ज्योग्राफिकल बाउंड्री के अंदर होना चाहिए। अब इन लोगों ने अपने cloud server US European market में लगा रखे हैं। तो बेसिकली भारत सरकार ये चाहती है कि भारतीय नागरिकों का पूरा का पूरा डाटा इंडिया की ज्योग्राफिकल बाउंड्री के अंदर रहे, क्योंकि इससे क्या होगा कि बाहर की कंपनीज हमारे डाटा को कहीं गलत प्रकार से इस्तेमाल तो नहीं कर रही हैं, इसको हम चेक कर पाएँगे। लेकिन इसका एक फ्लिप साइड ये है, बहुत सारे क्रिटिक्स ये बोलते हैं कि भारत सरकार भारतीयों के ट्रांजैक्शन को बहुत ज्यादा मॉनिटर कर पाएगी, एक प्रकार का सर्वेलेंस कर पाएगी अगर इंडिया की स्ट्रेटेजिक बाउंड्री के अंदर आ जाते हैं ये क्लाउड सर्वर। अलग अलग पक्ष के अलग अलग अपने पॉइंट्स है, बट यूएस की सरकार बोल रही है कि भाई हमारी कंपनियों के ऊपर ये डाटा के उल्टे सीधे आप रिस्ट्रिक्शंस मत लगाइए कि क्लाउड सर्वर इंडिया का डाटा जहाँ इस्तेमाल हो रहा है वो इंडिया की बाउंड्री के अंदर होने चाहिए। तो ये कुछ इश्यूज हैं, इंडिया की तरफ से इश्यूज हैं, यूएस की तरफ से इश्यूज हैं। यूएस चाहता है कि इंडिया का एग्रीकल्चरल और नॉन एग्रीकल्चरल मार्केट एक्सेस मिले उसे, डिजिटल ट्रेड, कंपटीशन, इन सब चीजों में यूएस कंपनी के लिए चीजें आसान हो। अब एग्रीकल्चरल मार्केट एक्सेस इंडिया का अगर यूएस के एग्रीकल्चरल गुड्स को मिल जाता है तो आपको पता होना चाहिए यूएस में एक बहुत बड़े स्केल पे कॉमर्शियल एग्रीकल्चर होता है। और मैं आपको बता दूँ, यूएस भी अपने एग्रीकल्चरल फार्मर्स को बहुत ज्यादा सब्सिडी देता है, लेकिन यूएस की सब्सिडी को टारगेट नहीं किया जाता है, इंडिया की सब्सिडीज को टारगेट किया जाता है। क्योंकि इंडिया स्पेसिफिक सब्सिडी देता है, इंडिया सेटअप करेगा minimum support price for wheat, rice. US में किसी पर्टिकुलर फसल के लिए सब्सिडी तय नहीं होती। यूएस में क्या है कि एक लमसम अमाउंट ट्रांसफर कर दिया जाता है एक फार्मर को, वो फार्मर फिर उससे सीड खरीद रहा है या ट्रैक्टर खरीद रहा है, ये वो फार्मर डिसाइड करेगा। तो इसलिए जो यूएस की सब्सिडी है वो डब्ल्यूटीओ में रेड फ्लैग नहीं होती, बट इंडिया की सब्सिडी रेड फ्लैग हो जाती है। ठीक है, तो जो यूएस के एम्बिशंस है वो एक हाई डेवलप्ड इकोनॉमी वाले एम्बिशंस, और इंडिया डेवलपिंग इकोनॉमी है, और एक डेवलपिंग इकोनॉमी की अपनी खुद की कुछ सेंसिटिविटीज होती हैं। हम एक गरीब देश हैं, एक बहुत बड़ी लो इनकम रूरल पॉपुलेशन है जिसको हमें चलाना है, और उसके लिए एग्रीकल्चर बहुत इंपॉर्टेंट है। तो यूएस के एग्रीकल्चर प्रोडक्ट्स अगर बिना किसी रिस्ट्रिक्शन के इंडिया के अंदर आने लगे तो हमारे जो फार्मर्स हैं वो अनसस्टेनेबल, अनवायबल हो जाएंगे, और अगर उनको पैसा नहीं मिला, वो नहीं कमा पाए, तो सुसाइड और पूरा एग्रीकल्चरल केओस फैल जाएगा। उसके साथ साथ अगर आप देखो तो सर्विस सेक्टर को लेके इंडिया जो भी डिमांड करता है यूएस से, अब यूएस के बिहाफ पे United States trade representative India के साथ निगोशिएशन कर रहा है इस particular US India trade policy forum में। इंडिया सर्विसेज के रिस्पेक्ट में ओवरऑल कुछ कंसेशंस मांग रहा है, लेकिन ये जो कंसेशंस मांग रहा है इंडिया, ये यूएसटीआर के हाथ में नहीं है, ये यूएस की कांग्रेस के हाथ में, यूएस के किसी और डिपार्टमेंट के हाथ में। समझ गए? तो जितनी भी डिमांड्स इंडिया यहां पे यूएस से कर रहा है, उन डिमांड्स को फुलफिल करने के लिए यूएसटीआर जो कि इंडिया से नेगोशिएट कर रहा है ट्रेड पॉलिसी फोरम के लिए, उसके पास पूरी अथॉरिटी नहीं है। उसके लिए फिर कांग्रेस से बिल पास कराना पड़ेगा, यूएस के जो बाकी ऑर्गेनाइजेशन से उनसे अप्रूवल लेना पड़ेगा, तो वो अपने आप में एक मुश्किल टास्क है। फिर यूएस यहां पे चाहता है कि यूएस इंडिया के एथेनॉल सेक्टर को सप्लीमेंट करे। डीडीजीएस करके एक एनिमल फीड प्रोडक्ट आता है, जिससे ऑब्वियस सी बात है आप कह लो एथेनॉल इंडस्ट्री में इस्तेमाल किया जा सकता है। तो 2022 में नेशनल बायोफ्यूल जो पॉलिसी है, एथेनॉल प्रोडक्शन जो टारगेट है इंडिया के, उनको फुलफिल करने में यूएस मदद कर सकता है। बहुत सारे number of products in agricultural domain के ऊपर मांडवली सेटलमेंट हो सकता है 8 नवंबर 2022 को, जब US India trade policy forum की मीटिंग होगी। फिर कुछ और चीजें भी हैं। एक तो इंडिया चाहता है कि जो हाई स्किल्ड वर्कर के जो वीजा नंबर्स हैं यूएस में वो बढ़ाए जाएं, इस वीजा की जो फीस है वो थोड़ी कम की जाए। फिर social security portability across country, देखिए क्या है, इंडिया के एक बहुत बड़ा डायस्पोरा यूएस में जाके काम करता है। अब जैसे इंडिया के अंदर अगर आप काम करो सरकारी सेक्टर में या इवन प्राइवेट सेक्टर में, तो आपका एक सोशल सिक्योरिटी अकाउंट होता है जिसको कभी-कभी आप अलग-अलग नामों से बुलाते हो। आप उसको एनपीएस बोल सकते हो, न्यू पेंशन सिस्टम, आप उसको एम्प्लॉय प्रोविडेंट फंड बोल सकते हो। ये सब कहीं ना कहीं सोशल सिक्योरिटी के आर्किटेक्चर इकोसिस्टम के पार्ट है। क्योंकि इस सोशल सिक्योरिटी इकोसिस्टम के अंदर आप थोड़ा बहुत पैसा जमा कर रहे हो अपने बुढ़ापे के लिए। ठीक है भाई।
अब जैसे फॉर एग्जांपल एनपीएस के अंदर, ईपीएफ के अंदर, प्रोविडेंट फंड के अंदर आपने पैसा डाला, ठीक है भाई, और वो जब आप बूढ़े हो जाओगे तो वो पैसा आपके काम आएगा, तो वो सोशल सिक्योरिटी है आपकी। इसी प्रकार से यूएस के अंदर भी सोशल सिक्योरिटी मैकेनिज्म है। हमारी जो डायस्पोरा यूएस में जाके काम करती है वो वहां के सोशल सिक्योरिटी में पैसा कमा डालती है। मान लो कोई एक यूथ इंडिया से यूएस गया, यूएस में जाके उसने 20 साल काम किया, अब 20 साल के बाद वो नौकरी छोड़ के इंडिया वापस आना चाहता है, बट यूएस में पूरा काम करके वो रिटायरमेंट लेके इंडिया वापस आना चाहता है, उसने वहां का ग्रीन कार्ड सिटीजनशिप नहीं ली। तो अब ऐसे केस में जो भी सोशल सिक्योरिटी वाले अकाउंट में उस इंडिविजुअल का पैसा इकट्ठा किया वो चाहेगा कि इंडिया में वापस आ जाए, लेकिन उस पोर्टेबिलिटी का कोई एग्रीमेंट इंडिया यूएस के बीच में अभी नहीं है। तो इस सोशल सिक्योरिटी पोर्टेबिलिटी की बात चल रही है इंडिया यूएसए के बीच में कि यूएस में जो इंडियन नेशनल जाके काम करते हैं, वहां जो भी पैसा कमाते हैं, जो भी उनकी सेविंग्स होती है, वो सेविंग्स वापस वो अपने साथ ला पाए जब इंडिया में, क्योंकि पैसा तो उनका ही कमाया हुआ है ना, वो यूएस में रह जाएगा तो मतलब क्या है, उन्होंने अपने बुढ़ापे में अपनी सोशल सिक्योरिटी के लिए वो पैसा कमाया है, तो जब वो छोड़ छाड़ के यूएस इंडिया वापस आ रहे हैं तो कम से कम पैसा तो वापस ला पाए। इस बात को लेके यहाँ पे एग्रीमेंट हो रहा है। फिर general generalise system of preferences, देखिए ये जीएसपी का जो मैकेनिज्म था ये बेसिकली यूएस डेवलपिंग कंट्रीज को देता था कि भाई इंडिया जैसी डेवलपिंग कंट्रीज से बांग्लादेश जैसी, बांग्लादेश तो खैर लीस्ट डेवलपिंग कैटेगरी में आ जाता है, तो इंडिया जैसी डेवलपिंग कंट्री से चीजें जब एक्सपोर्ट होंगी यूएस में, तो जब वो यूएस में इंपोर्ट में पहुंचेंगी तो वहां पे जो इंपोर्ट टैरिफ लगेंगे वो कम होंगे, जो इंपोर्ट ड्यूटी लगेगी वो कम होगी। लेकिन इसमें अगर आप बाद में देखो तो लॉस एंजलिस में पिछले महीने एक मिनिस्टीरियल मीटिंग हुई थी इंडिया पैसिफिक इकोनॉमिक फोरम की। इस आईपीईएफ की मीटिंग में मिस्टर गोयल साहब ने बोला कि भाई देखिए इंडिया के एक्सपोर्ट्स अब जीएसपी से ज्यादा इफेक्टेड नहीं, मतलब जनरलाइज सिस्टम ऑफ प्रेफरेंसेस के जाने से इंडिया का एक्सपोर्ट मार्केट यूएस में कम हो गया हो ऐसा नहीं है। हाँ, थोड़े बहुत इंडिया के जो प्रोडक्ट्स एक्सपोर्ट होकर यूएस मार्केट में जा रहे हैं वो महंगे जरूर हो गए, बट एक्सपोर्ट कम नहीं हुए। एक तो ये चीज हुई है। प्लस क्या है कि जनरलाइज सिस्टम ऑफ प्रेफरेंसेस जो यूएस ने खत्म किया है वो बाकी डेवलपिंग कंट्रीज के लिए भी खत्म हो रहा है। तो अब अगर इस जनरलाइज सिस्टम ऑफ प्रेफरेंसेस के मैकेनिज्म को फिर से शुरू करना है तो यूएस की कांग्रेस से इस पूरे के पूरे बिल को सेनेट से पास कराना पड़ेगा, वो भी अपने आप में मुश्किल काम है। फिर रिसेंटली यूएस में चिप और Science एक्ट लेके आया गया है प्रेसिडेंट जो बाइडेन के द्वारा 9 अगस्त को, तो इसमें भी ओवरऑल कुछ जीएसपी जैसे एग्जेम्पशंस नहीं दिए गए हैं अलग-अलग कंट्रीज को। तो कुल मिला के इन सब चीजों में इंडिया, ऐसा नहीं लग रहा है इंडिया को कि भाई कुछ बहुत ज्यादा हमारे खिलाफ डिस्क्रिमिनेटरी किया जा रहा है यूएस के द्वारा, इसलिए इंडिया बहुत ज्यादा इस चीज को पॉइंट आउट नहीं कर रहा। हाँ, इंडिया का यह जरूर बोलना है कि भाई एक तो हमारे जो स्किल्ड वर्कर्स आपके यहाँ पे जाके काम कर रहे हैं उनके लिए नंबर ऑफ वीजाज को आप बढ़ाइए, दूसरा इन वीजा की फीस को आप कम करिए, ठीक है, क्योंकि बहुत लंबे समय तक वीजा ग्रांट ना कर रहे हैं, अभी कई महीनों की वेटिंग चल रही है भाई इस समय पे यूएस वीजा के लिए, यूरोपियन वीजा के लिए, यूके वीजा के लिए। तो उसके चलते क्या है कि फैमिलीज को अलग रहना पड़ रहा है, जो वर्क प्लान्स है वो इफेक्ट हो रहे हैं लोगों के। और ये जो सोशल सिक्योरिटी टोटलाइजेशन एग्रीमेंट है ना, इसको लेके एक और इशू है, वही जो ना सोशल सिक्योरिटी ट्रांसफर जो मैंने आपको बताया।
कि यूएसटीआर के पास ताकत नहीं है इस एग्रीमेंट को फाइनलाइज करने की। इस एग्रीमेंट को फाइनलाइज करने की ताकत यूएस सरकार में सोशल सिक्योरिटी एडमिनिस्ट्रेशन नाम के डिपार्टमेंट के पास है। तो इस सोशल सिक्योरिटी एडमिनिस्ट्रेशन डिपार्टमेंट से परमिशन लेनी पड़ेगी यूनाइटेड स्टेट्स ट्रेड रिप्रेजेंटेटिव को इंडिया के साथ social security totalization agreement sign करने के लिए, ताकि जब इंडियंस यूएस में अपना काम करके वापस जा सके तो अपनी सोशल सिक्योरिटी भी वापस लेके जा सके। और ये अमाउंट बहुत बड़ा है, बहुत बड़ा डायस्पोरा इंडिया का यूएस में काम कर रहा है, उनका जो सोशल सिक्योरिटी एग्रीमेंट में पैसा पड़ा है वो बिलियंस ऑफ डॉलर्स में। समझ गए भाई, ये सब बातें यहाँ पे बताई जा रही हैं। फिर इंडिया पैसिफिक इकोनॉमिक फ्रेमवर्क हुआ। उस इंडिया पैसिफिक इकोनॉमिक फ्रेमवर्क के फेयर इकोनॉमी, सप्लाई चेन और क्लीन इकोनॉमी वाले फ्रेमवर्क में तो इंडिया ने अपना सपोर्ट दिया, लेकिन जो ट्रेड पिलर था उसमें इंडिया इन्वॉल्व नहीं हुआ। क्योंकि इंडिया पैसिफिक इकोनॉमिक फ्रेमवर्क में ट्रेड पिलर में इंडिया इन्वॉल्व होगा तो इंडिया को बड़े स्केल पे अपना मार्केट वेस्टर्न इकोनॉमीज के लिए खोलना पड़ेगा। अब इंडिया का यह बोलना है कि एज अ डेवलपिंग कंट्री हमारी बहुत सी सेंसिटिविटीज हैं, खासकर एग्रीकल्चर सेक्टर में। तो जब तक आप उन सेंसिटिविटीज को मैटर नहीं करोगे तब तक हम ओवरऑल अपनी इकोनॉमी पूरी तरीके से आपके लिए ओपन नहीं कर सकते। तो डब्ल्यूटीओ बेसिकली देखिए, ये वेस्टर्न कंट्रीज, यूएस जैसी कंट्रीज इंडिया के मार्केट का अनरिस्ट्रिक्टेड एक्सेस चाहती हैं, लेकिन ये अनरिस्ट्रिक्टेड एक्सेस हम तब तक नहीं दे सकते जब तक हमारी डोमेस्टिक इकोनॉमी में सारे प्लेयर्स इनसे पूरी तरीके से शील्डेड ना हो इनके अल्टर इफेक्ट से। समझ गए बात को? फिर अगले आते हैं न्यूज पे, GS paper two education sector. Tamil Nadu, Uttar Pradesh have highest number of UG medical colleges in India. देखिए 2011-12 से लेकर 2021-22 के बीच में जो एनुअल ग्रोथ मेडिकल कॉलेजेस की इंडिया के अंदर वो 5.9% है, जो कि पिछले पाँच डेकेड्स में सबसे ज्यादा है। तमिलनाडु और उत्तर प्रदेश के पास चाहे पब्लिक डोमेन हो चाहे प्राइवेट डोमेन हो, अंडर ग्रेजुएट मेडिकल कॉलेजेस सबसे ज्यादा है। तो इंडिया के अंदर अंडर ग्रेजुएट मेडिकल कॉलेजेस सबसे ज्यादा, चाहे पब्लिक हो चाहे प्राइवेट हो, वो तमिलनाडु उत्तर प्रदेश में। उसके बाद नंबर आता है कर्नाटका का, उसके बाद नंबर आता है महाराष्ट्र का। फिर नंबर ऑफ सीट्स की बात करते हैं। हेल्थ मिनिस्ट्री की डाटा के हिसाब से 2011-12 से लेके 2021-22 के बीच में जो गवर्नमेंट में एमबीबीएस की सीट्स हैं वो अगर आप देखो तो 155% बढ़ी है, और जो प्राइवेट सेक्टर में जो एमबीबीएस की सीट है वो 97% बढ़ी है। और इंडियन ओरिजिन के डॉक्टर अगर आप देखो तो सबसे ज्यादा पाए जाते हैं यूएस, यूके, ऑस्ट्रेलिया, कनाडा और जर्मनी में। तो ऑस्ट्रेलिया, कनाडा, यूके, यूएस और जर्मनी ये टॉप फाइव कंट्रीज हैं जहां पे सबसे ज्यादा इंडियन ओरिजिन के डॉक्टर्स हैं। तो ऑब्वियस सी बात है इंडिया के अंदर ये मेडिकल की पढ़ाई करते हैं और बाहर जाके प्रैक्टिस करते हैं। अच्छा, ये जरूर एक टैलेंट का आउटफ्लो है, लेकिन ऐसा नहीं है कि जो डॉक्टर एक बार बाहर गया वो बाहर ही का हो जाता है। वो बहुत से डॉक्टर्स वापस लौट के भी इंडिया में आते हैं।
तो ये इंडिया के लिए पॉजिटिव फैक्टर है। हर सेंस में इसको निगेटिव लेने की जरूरत नहीं है, क्योंकि हमारे इंडियन डॉक्टर्स अगर बाहर के देशों में जाके काम कर रहे हैं तो इस बात के भी चांसेस है कि वो कभी ना कभी वापस आएंगे। और अगर हमारे देश का स्किल्ड लॉट बाहर जाके काम कर रहा है तो कहीं ना कहीं वहां पे हमारी सॉफ्ट पावर बनती है। ये जो इंडियन डायस्पोरा है, this is a big part of soft power that India exercises in countries like US, UK and other European countries. फिर अगर आप बात करो तो अंडर ग्रेजुएट लेवल पे जो नंबर ऑफ मेडिकल सीट्स है वो 2011-12 में थी 41,569, 2021-22 में हो गई है 91,927, 121% का आप कह लो इंक्रीज है। ठीक है, फिर अगर आप देखो पिछले एक डिकेड में जो गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेजेस हैं वो दुगने से ज्यादा हो गए हैं। 2011-12 में मेडिकल कॉलेजेस थे 181%, अब हो गए हैं 291%। नहीं एक minute, sorry, medical government medical college आप कह लो 2011-12 में थे 154 और 2021-22 में हो गए 321, और प्राइवेट कॉलेजेस 181 थे 2011-12 में, 2021-22 में हो गए 291। तो प्राइवेट कॉलेजेस बढ़े हैं 61% से और जो गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज पढ़े हैं वो 100% से ज्यादा से बढ़े हैं। 2021-22 में प्राइवेट और public under graduate medical colleges देखिए तो तमिलनाडु में है 11.4%, उत्तर प्रदेश में 10.9%, कर्नाटका में 10.3% और महाराष्ट्र में 10.1%। तो ये कुछ फिगर्स हैं, आप पढ़ लीजिएगा इस आर्टिकल से, ये आर्टिकल मैं अवेलेबल करवा दूंगा। अब अगर डॉक्टर्स की ट्रेनिंग की बात की जाए, पढ़ाई की बात की जाए, तो 60% डॉक्टर्स अपनी पढ़ाई पूरी करते हैं गवर्नमेंट सेक्टर में, लेकिन 50% नर्सेज और मिडवाइफ्स प्राइवेट सेक्टर में एम्प्लॉयड है। 60% डॉक्टर्स अपनी पढ़ाई पूरी कर रहे हैं गवर्नमेंट सेक्टर से, 50% नर्सेज मिडवाइफ्स जो एम्प्लॉयड हैं वो प्राइवेट सेक्टर में एम्प्लॉयड हैं। बहुत सारे गवर्नमेंट हॉस्पिटल में वैकेंसीज हैं, डॉक्टर के लेवल पे भी, नर्सेज के लेवल पे भी, मिडवाइफ्स के भी लेवल पे भी। रूरल पॉपुलेशन अगर देखो हमारे देश की तो वो है 66%, ठीक है, लेकिन हमारे हेल्थ वर्कर्स का 33% केवल रूरल इलाकों में अवेलेबल है, 66% अर्बन इलाकों में कंसंट्रेटेड। पोस्ट ग्रेजुएट सीट्स की बात की जाए तो इंडिया ने 2017 से लेकर 2022 के बीच में इन 5 सालों में पोस्ट ग्रेजुएट सीट्स डॉक्टर्स की बढ़ी है 74% और diplomats of national board DNB की सीटें बढ़ी हैं 81%, गवर्नमेंट और प्राइवेट दोनों प्रकार के मेडिकल कॉलेजेस में। अगर आंध्र प्रदेश, कर्नाटका, तेलंगाना, केरला, तमिलनाडु 5 स्टेट की बात करो तो they form 20% of India's population, लेकिन यहाँ पे 37% ऑफ इंडियाज पोस्ट ग्रेजुएट सीट्स हैं और 40% डीएनबी सीट्स हैं, मतलब डिप्लोमेट ऑफ नेशनल बोर्ड। ठीक है, साउदर्न रीजन, जो इंडिया का साउदर्न रीजन है, वहां पे डोमिनेंट है private medical college, 57% private PG seats 2021-22 में साउदर्न इंडिया में बिलोंग करती है।
और एक बड़ी प्रॉब्लम यह है कि इंडिया के अंदर जो नंबर ऑफ डॉक्टर्स की अवेलेबिलिटी है वो बहुत ज़्यादा वेराइड है। कुछ स्टेट्स में अगर आप साउदर्न स्टेट्स में जाओगे, केरला तमिलनाडु जैसे स्टेट्स में, तो वहां पे जो पर थाउजेंड या पर लाख आबादी डॉक्टर्स की अवेलेबिलिटी है वो नदर्न रीजन से ज़्यादा है। ऑल ओवर इंडिया अलग अलग स्टेट्स में अवेलेबिलिटी ऑफ डॉक्टर्स वेरी करती है। समझ गए भाई? तो ये बातें ओवरऑल मैंने यहाँ पे आपके एजुकेशन सेक्टर के रिस्पेक्ट में बात की। काफ़ी अच्छा आर्टिकल था, पीडीएफ आपको मिल जाएगी। फिर next GS paper three tourism biodiversity. Six varieties of Neelakurinji identified in Santhapara region of Western Ghats. तो भैया नील कुरिंजी की ब्लूमिंग को देखने के लिए आप देखो तो कल्लीपारा हिल्स एट संथनपारा इन इदुकी में बहुत सारे ये विजिटर्स आते हैं। तो एक एक्सपर्ट टीम ने six varieties of the plant को आइडेंटिफाई किया है इस रीजन में। अगर आप देखो तो ये जो फ्लावर्स हैं जो कि ब्लूम करते हैं, they belong to Strobilanthes kunthiana variety. इसके साथ साथ कुछ और वैरायटीज हैं जैसे कि स्ट्रोबिलैंथस एनामेलिका, फिर हेनियास, फिर पुलनाइसिस, फिर neo asper. I am sorry for my pronunciation, इस प्रकार के प्रोनाउंसिएशन में मैं कंफर्टेबल नहीं रहता हूँ। हो सकता है आप मुझसे ज़्यादा अच्छी तरीके से प्रोनाउंस कर पाओ, बट कंटेंट को समझने की कोशिश कीजिए, मेरा काम है वो कंटेंट समझना। तो ये जो स्पेशीज हैं they are endemic to Western Ghats, मतलब वेस्टर्न घाट्स में नेचुरल तरीके से पाई जाती हैं और 200 एकड़ कल्लीपारा हिल्स में फैली हुई हैं। इससे ज्यादा अगर ये स्पेशीज बड़े इलाके में पाई जाती हैं तो पाई जाती हैं प्रोटेक्टेड एरियाज ऑफ मुन्नार में। अब इन स्पेशीज में एक वास्ट वैरायटी मेडिसिनल प्लांट्स के भी पाए जाते हैं। ये जो नई छह वैरायटीज नील कुरुंजी की पाई गई है ना, इसमें इंटरेस्ट क्यों है इतना आप कह लो इकोलॉजिस्ट का, उसका रीजन ये है कि इनमें से बहुत सारी वैरायटीज की कुछ मेडिसिनल वैल्यूज होंगी, ठीक है। तो ये सब बातें हैं। फिर अगर आप देखो तो Mangal Devi ranges to Coorg in Karnataka, experts ने लगभग 100 पॉपुलेशन स्ट्रेबोलैंथिस कुंथियाना वैरायटीज की आइडेंटिफाई की है। अगर आप देखो तो Idukki district biodiversity board management member Ashwathi VS का यह बोलना है कि बोर्ड एक्शंस ले रहा है कल्लीपारा हिल्स में जो नील कुरुंजी की अलग अलग स्पेशीज हैं उनको प्रिजर्व करने के लिए, इनकी प्रोटेक्शन को इंश्योर करने के लिए लोकल पंचायत में रेजोल्यूशन पाए कराए पास कराए जा रहे हैं। State biodiversity board ground level पे प्रॉपर कॉन्क्रीट एक्शंस ले रहा है कि इस प्रकार की जो भी वैरायटीज है इनको प्रोटेक्ट किया जाए। तो ये जो स्ट्रेबोलैंथिस कुंथियाना, इसको कुरुंजी या नूल कुरुंजी बोलते हैं मलयालम और तमिल में, और गुरेगे बोलते हैं कन्नड़ में, एक प्रकार की श्रब है। Shola forest of Western Ghats in Kerala, Karnataka और तमिलनाडु में ये पाई जाती है, ठीक है भाई, ओके। ये नील कुरंजी प्लांट का आपको एक प्रकार नजारा, जरा खूबसूरत सा नजारा है, नजर आ रहा है। और इसकी और छह वैरायटीज पाई गई, इनके कुछ नाम भी मैंने आपको यहाँ पे बता दिए। फिर आ जाते हैं GS paper three biodiversity. As wildlife diplomacy takes wing, government considers Sri Lankan proposal for translocating gaurs. Gaurs एक प्रकार का बाइजन होता है, इस प्रकार का जानवर, बाइजन इस प्रकार का एक जानवर होता है, थोड़ा गाय जैसा नजर आता है, बट एग्जैक्टली गाय नहीं है। तो अब अगर आप देखो तो रिसेंटली नामीबिया से कुछ चीता ट्रांसपोर्ट करके इंडिया में लाए गए। तो this is a part of wildlife diplomacy.
उसी प्रकार से कोलंबो श्रीलंका की तरफ से एक प्रपोजल आया था इंडिया के पास कि गौर्स, जिसको आप इंडियन बाइजन बोलते हो, इसको श्रीलंका में ट्रांसफर किया जाए, ट्रांसलोकेट किया जाए। श्रीलंका के अंदर जो गवारास या गौर्स की आबादी थी वो एक्सटिंक्ट हो गई थी सत्रहवीं शताब्दी में। तो श्रीलंका के अंदर अब ये गौर्स अवेलेबल नहीं है, तो श्रीलंका इनको इंडिया से ट्रांसलोकेट करके रियर करना चाहता है और धीरे-धीरे करके अपनी वाइल्ड लाइफ में इन्फ्यूज करेगा। तो this is a sort of wild life और zoological diplomacy. Ministry of external affairs को यह प्रपोजल मिला था अगस्त में, अगस्त आप कह लीजिए, और अगस्त 2022 में। अब इस प्रपोजल को एमईए ने ट्रांसफर किया है ministry of environment and forest climate को। एमओईएफ यहाँ पे कमेंट देगा, चूंकि अब ऑब्वियस सी बात है वाइल्ड लाइफ को अगर आप ट्रांसफर कर रहे हो तो ministry of environment and forest से प्रपोजल लेना पड़ेगा। तो इस प्रपोजल में छह स्पेसिमेन मांगे गए, एक बुल और तीन से पांच जो काउ बाइजन्स हैं, गौर्स हैं, इनको इंडिया से श्रीलंका में ट्रांसफर किया जाएगा अगर प्रपोजल एक्सेप्ट करता है हमारा मिनिस्ट्री ऑफ एनवायरमेंट अफेयर्स। इस रिटर्न प्रपोजल के, इस रिटर्न प्रपोजल के हिसाब से श्रीलंका का जो डिपार्टमेंट ऑफ जूलॉजिकल गार्डन्स है ना, वो ये चाहता है कि भाई कैप्टिव ब्रीडिंग हो a herd of about dozen specimens की पांच साल की पीरियड में। उसके बाद जब इनकी आज़ादी इनके ब्रीडिंग में थोड़ी आबादी थोड़ी बढ़ जाएगी इनकी ब्रीडिंग में, तो धीरे धीरे करके कुछ जानवरों को ये लोग वाइल्ड लाइफ में इंट्रोड्यूस करना शुरू करेंगे। ये जो पर्टिकुलर प्रपोजल आया था इसको पहली बार दिया था श्रीलंका के कंजर्वेशनिस्ट रोहन पेथियागोड़ा ने। इनको लिनियन मेडल 2022 का मिल चुका है। लिनियन मेडल आप कह सकते हो कि यूके इक्विवेलेंट है नोबेल प्राइज फॉर जूलॉजी का। तो जो श्रीलंकन कंजर्वेशनिस्ट हैं रोहन पेथियागोड़ा, इसके ही प्रपोजल पे श्रीलंका की सरकार ने इंडिया से जूलॉजिकल डिप्लोमेसी के अंदर गौर्स मांगे हैं, इंडियन बाइजन्स मांगे हैं। तो आप कह सकते हो एक प्रकार का ये गिफ्ट और लोन है एनिमल्स का, ताकि इनको ट्रांसलोकेट किया जाएगा और श्रीलंका की इकोलॉजिकल बायोडाइवर्सिटी को बढ़ाने के लिए इंडिया एक प्रकार की मदद कर रहा है। अब इस प्रकार के ट्रांसलोकेशंस पहले भी दुनिया भर में हो चुके हैं, जैसे कि अमेरिकन बाइजन बर्ड्स में कुछ कैनेडियन बाइजन्स को मिलाया क्या, जब यूएस हर्ड्स ऑलमोस्ट खत्म हो गए थे। यूके ने भी रिसेंटली यूरोपियन बाइजन्स को मिलाया है, ठीक है ना। लगभग दो दस हजार साल हो चुके हैं यूके के अंदर बाइजन्स पूरी तरीके से एक्सटर्मिनेट हो गए थे, तो यूरोपियन बाइजन्स को यूके के अंदर लेके आया गया। समझ गए भाई। इसराइल तो बहुत लंबे समय से री इंट्रोडक्शन कर रहा है जानवरों का, जैसे पर्शियन फैलो डियर, अरेबियन ऑरेक्स और बहुत सारी और स्पेशीज को इसराइल ने दूसरी कंट्रीज से मंगवा के नेजेव डेजर्ट में इंट्रोड्यूस किया है। साउथ अफ्रीका ने चीता एक्सपोर्ट किए हैं दूसरी अफ्रीकन कंट्री को as a diplomatic tool. Recently Cambodia ने इंडिया के पास एक ऑफर भेजा कि आप कुछ टाइगर हमको भेज दीजिए, हमारा सरकार इसके ऊपर आप कह लो you know बातचीत कर रही है। तो ये सब चीजें हैं। किसी एक पर्टिकुलर जगह पे एक एनिमल को ट्रांसलोकेट किया जा सकता है, ये इस बात पे डिपेंड करता है कि उनके एक्सटिंक्शन की कंडीशंस को रिमूव किया गया है कि नहीं किया गया।
ये जो गौर है, इंडियन बाइजन है, इसको गवारा बोला जाता है सिन्हला श्रीलंकन लैंग्वेज में। अब आज की डेट में श्रीलंका में जानवर पाया नहीं जाता है, बट चूंकि हिस्ट्री में था तो श्रीलंकन हिस्टोरिकल प्लेसेस में आपको इस पर्टिकुलर एनिमल के बहुत सारे मिथिकल स्टोरीज, माइथोलॉजिकल और आइकोनोग्राफिक में रिप्रेजेंटेशन ये सब मिलेगा। इंडिया के अंदर ये जो इंडियन गौर है वो वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट 1972 के शेड्यूल 1 में आता है और वल्नरेबल लिस्ट किया गया इसको IUCN की रेड लिस्ट में। ठीक है भाई, 13,000 से 30,000 गौर्स पूरे दुनिया में प्रेजेंट है और इनकी 85% आबादी इंडिया के अंदर है। बर्मा, थाईलैंड में भी पाए जाते हैं। और इसीलिए अगर आप देखो तो International Union for Conservation of Nature की रेड लिस्ट में वल्नरेबल बोला गया है इन गौर्स को। पहली पॉपुलेशन एस्टिमेट इंडियन गौर का इंडिया के अंदर किया गया नीलगिरी फॉरेस्ट डिवीजन में फरवरी 2020 में, और लगभग 2000 इंडियन गौर्स पाए गए Nilgiri forest division of India के अंदर। हालांकि इन पर्टिकुलर इंडियन गौर से लोगों को कभी-कभी परेशानियां हो जाती हैं। 2019 में अगर आप देखो तो इन गौर्स के अटैक के चलते 3 लोगों की जानें गई थी और 7 लोग इंजोर हुए थे। तो बहुत सारी जगहों पे लोगों को इंडियन गौर से प्रॉब्लम भी है, बहुत सारी जगहों पे इनके पॉपुलेशन नंबर्स बहुत ज़्यादा भी हैं। अब आ जाते हैं अपने अगले टॉपिक पे, science and tech. Science and tech में भी हम लोग ठीक-ठाक न्यूज़ डिस्कस करने वाले हैं दोस्तों। ये एक नया इनिशिएटिव है, पहले मैं Science and Tech की इतनी न्यूज़ इन्वॉल्व नहीं करता था, बट अब ठीक-ठाक क्वांटिटी में Science and Tech की न्यूज़ भी इंक्लूड की जाती है। जैसे पहला है GS paper 3 science and technology में lectures transcreated from English to 5 languages. तो भैया it would be a great feat if quality lectures available in English could be transcreated into various Indian languages. तो क्या है कि professor Rajeev Sangal of the Indian Institute of Information Technology Hyderabad, इन्होंने डिस्कशन किया। अच्छा, ये आज की बात नहीं हो रही है, पहले की बात हो रही है। तो जो प्रोफेसर राजीव संगल थे ट्रिपल IT के, इन्होंने बातचीत की थी उस समय पे principal scientific adviser to prime minister professor Vijay Raghavan, और उनसे बात करके ओवरऑल ये प्रोजेक्ट शुरू करवाया। क्या प्रोजेक्ट था कि एनपीटेल और स्वयं के ऊपर जो वीडियो कोर्सेज अवेलेबल हैं, 40,000 जो वीडियोस अवेलेबल हैं, इनको पहले 5 इंडियन भाषा में कन्वर्ट किया जाए और बाद में 13 और भारतीय भाषाओं में कन्वर्ट किया जाए। और इस पर्टिकुलर प्रोजेक्ट में ट्रिपल IT Hyderabad तो इन्वॉल्व था ही, Indian Institute of Technology Madras और बॉम्बे ये भी इन्वॉल्व हो गया। दीप्ति मिश्रा ट्रिपल IT Hyderabad की तरफ से कोऑर्डिनेट कर रही, पुष्पक भट्टाचार्य आईआईटी बॉम्बे की तरफ से, और उमेश श्रीनिवासन साहब और हेमा ए मूर्ति मैडम ये आईआईटी मद्रास की तरफ से कोऑर्डिनेट कर रहे हैं। ठीक है भाई, तो यहां पे ओवरऑल ये जो इंग्लिश टू रीजनल लैंग्वेजेस के अंदर ये कन्वर्जन हो रहा है ना, ये अपने आप में बहुत यूनिक है, समझिए। पहले तो हर वीडियो में स्पीच रिकॉग्निशन किया जाता है, फाइल को एक्सट्रैक्ट किया जाता है और मैनुअली एरर्स को रिमूव किया जाता है। फिर जो टेक्निकल टर्म्स है अंग्रेजी में, उन टेक्निकल टर्म्स को आइडेंटिफाई करके रीजनल लैंग्वेजेस में कन्वर्ट किया जाता है। Text to text machine translation यहां पे किया गया है और ट्रांसलेशन होने के बाद उसकी एक एक लाइन को मैनुअली चेक किया गया।
मैनुअल एरर करेक्शन हुआ है यहाँ पे। उसके साथ साथ जब एक इंडिविजुअल वीडियो में पढ़ा रहा होता है तो उसका लिप मूवमेंट होता है। जैसे फॉर एग्जांपल मैं यहाँ पे पढ़ा रहा हूँ, मेरा आपको चेहरा दिख नहीं रहा है, बट मान लीजिए मेरा चेहरा आपको दिख रहा हो, मैं सामने से पढ़ा रहा हूँ, तो मेरी लिप मूवमेंट के हिसाब से मेरी आवाज सिंक्रोनाइज होनी चाहिए। अब अंग्रेजी में तो मैं जो सामने सामने बोल रहा हूँ साफ नजर आएगा, लेकिन जब ये एनपीटेल और स्वयं के कोर्सेज को अंग्रेजी से दूसरी भाषा में बदला जाएगा तो दूसरी भाषा में आने के बाद भी जो भाषा आपको सुनाई पड़ रही है वो टीचर के लिप मूवमेंट के साथ सिंक्रोनाइज हो, ये बहुत ज्यादा जरूरी है, तभी परफेक्ट सिंथेसाइज स्पीच बाहर निकलेगी। समझ गए भाई? तो ये सब बातें ओवरऑल यहाँ पे बताई जा रही हैं। अभी के लिए 75 वीडियोस को 5 डिफरेंट इंडियन लैंग्वेजेस में ट्रांसक्रिएट किया गया और इसके बाद 13 और भाषाओं में ट्रांसक्रिएट किया जाएगा। फ्यूचर गोल ये है कि 100 कोर्सेज को इंडिया के अंदर 18 भारतीय भाषाओं में अवेलेबल करवाया जाए। तो वो सब लोग जो ये सोचते हैं कि इस समय पे भारत सरकार हिंदी भाषाओं को लोगों के ऊपर इंपोज कर रही है, वो अपनी बुद्धि खोलें और सरकार के इस इनिशिएटिव को देखें। क्योंकि इस पर्टिकुलर इनिशिएटिव में जो 5 इंडियन लैंग्वेज है उसमें केवल एक हिंदी है, बाकी दूसरी रीजनल भाषाएं भी हैं। तो रीजनल भाषाओं के प्रमोशन के लिए भी भारत सरकार बहुत कुछ कर रही है। जो जबरदस्ती हिंदी बोल बोल के भारत सरकार को क्रिटिसाइज करते हैं वो अपने एंटी हिंदी एटीट्यूड को प्रोपोगेट करते हैं। फिर अगला GS paper 3 science and technology, neutralising antibody against multiple SARS CoV two variants. यहाँ पे मोनोक्लोनल एंटीबॉडी की पोटेंसी की बात की जा रही है। देखिए पहली बार मोनोक्लोनल एंटीबॉडीज को बनाया गया था हाइब्रिडोमा टेक्नोलॉजी के द्वारा 1975 में। अब तो बहुत सारे और कटिंग एज प्लेटफॉर्म आ गए हैं जिसके थ्रू एंटीबॉडी जीन्स को क्लोन किया जाता है। अब इन एंटीबॉडी जीन्स को अलग-अलग सेटिंग्स में इस्तेमाल करना ये टारगेट है। अब ह्यूमन मोनोक्लोनल एंटीबॉडी को स्टडी करने के लिए इंडिया में बहुत सारे लैब्स वगैरह बनाए गए। मोनोक्लोनल एंटीबॉडी प्लेटफॉर्म्स एक्चुअली में इनके देखिए बहुत डाइवर्स आप कह लो पॉसिबिलिटीज हो सकती हैं। जीन एडिटिंग की टेक्नोलॉजी आपने सुना होगा, जीन्स के साथ छेड़छाड़ करना। किसी पर्टिकुलर वायरस को हराने के लिए आपकी अंदर एंटीबॉडीज इन्फ्यूज की जाएंगी। अब वो एंटीबॉडीज आपके सेल्स के साथ किस प्रकार से खिलवाड़ करेंगी ये आपको भी नहीं पता। टेक्नोलॉजी अच्छी है बट वो टेक्नोलॉजी कब आपके शरीर के अगेंस्ट चली जाएगी आप इस बात को 100% नहीं बोल सकते। अब हुआ यहां पे क्या है, कोरोना वायरस से related multiple variants of concern घूम रहे हैं। अब इनको हराने के लिए न्यूट्रलाइजिंग एंटीबॉडी लेके आई जा रही है। इंडिया की दो premier research agency, Indian Council of Medical Research और डिपार्टमेंट ऑफ बायोटेक्नोलॉजी, इन्होंने एक ह्यूमन मोनोक्लोनल एंटीबॉडी को आइडेंटिफाई किया। ठीक है, ये जो अप्रूव्ड मोनोक्लोनल थेरेपीज हैं ये वायरस के रिसेप्टर बाइंडिंग डोमेन को होस्ट सेल रिसेप्टर से अलग कर देते हैं। जो वायरस है जो आपको अटैक कर रहा है उसका अपना एक रिसेप्टर बाइंडिंग मैकेनिज्म होता है, रिसेप्टर बाइंडिंग डोमेन होता है। ये जब होस्ट, मतलब मैं हो गया, आप हो गए जो कोरोना वायरस से इन्फेक्ट हो रहे हैं, हमारे जो सेल रिसेप्टर्स होते हैं ये जब इस पर्टिकुलर रिसेप्टर बाइंडिंग डोमेन वायरस के साथ मिलते हैं और कोई यहाँ पे सेटिंग बैठ गई, हमें कोरोना हो जाएगा। तो ये आरबीडी समझ गए ना, receptor binding domain of that particular corona virus, ये हमारे होस्ट सेल रिसेप्टर से ना मिल पाए, इसको रोकने के लिए ही यहाँ पे मोनोक्लोनल एंटीबॉडीज को इवॉल्व किया जा रहा है। अब जो नई मोनोक्लोनल एंटीबॉडी है वो इसके बाहर आ रही है। देखिए यहाँ पे क्या लिखा गया, पैंडेमिक जब बिल्कुल अपने पीक पे था तब नेशनल और इंटरनेशनल कोलैबोरेशन हुआ। इंडिया के अंदर Indian Council of Medical Research, Department of Biotechnology, फिर International Centre for Genetic Engineering and Biotechnology New Delhi, इन सबने बातचीत की एमोरी वैक्सीन सेंटर अटलांटा के साथ और डिस्कवरी की गई एक ह्यूमन मोनोक्लोनल एंटीबॉडी की। बहुत सारी ह्यूमन मोनोक्लोनल एंटीबॉडीज को यहाँ पे शॉर्टलिस्ट किया गया और एंड में एक एंटीबॉडी को यूजफुल माना गया, क्लोन 002 S two one F two. ये बहुत पोटेंट है और इसके अंदर बहुत जबरदस्त न्यूट्रलाइजिंग पावर है सार्स सीओवी टू वेरिएंट्स के अगेंस्ट, ओमिक्रॉन सब लीनेजेस के अगेंस्ट। पहले जो मोनोक्लोनल एंटीबॉडीज थी वो क्या करती थी कि आरबीडी और होस्ट सेल रिसेप्टर जहाँ पे एक दूसरे के साथ जुड़ते थे, आरबीडी और एसीई टू जब जहाँ पे एक दूसरे के साथ जुड़ते थे वहाँ पे कुछ आप कह लो डिसेंशंस या फिर रिस्ट्रिक्शन पैदा करती थी। लेकिन एक वायरस का जो रिसेप्टर बाइंडिंग डोमेन है वो अपने आप को धीरे-धीरे इवॉल्व करता रहता है, अपने आप को धीरे-धीरे चेंज करता रहता है। तो ओवरऑल इस आरबीडी एसीई टू के मोटिव के बाहर जाके ओवरऑल एक पर्टिकुलर एंटीबॉडी एक सीओवी टू वेरिएंट को ना फैलने दे और ह्यूमन मोनोक्लोनल एंटीबॉडीज को ज्यादा इफेक्टिव बना दे नए नए सार्स सीओवी टू वेरिएंट के अगेंस्ट, ये टेक्नोलॉजी को यहाँ पे प्राप्त करने की कोशिश की जा रही है थ्रू दिस मोनोक्लोनल एंटीबॉडी। अब अपने आप में बहुत ज्यादा आप कह लो टेक्निकल टॉपिक है, बट आरबीडी को टारगेट करती थी मोनोक्लोनल एंटीबॉडीज ओवरऑल कोरोना के इन्फेक्शन को रोकने के लिए, और वायरस अपने आप को इवॉल्व कर करके अपने आरबीडी को और पोटेंट बना लेता था। अब तो आरबीडी एसीई टू रिसेप्टर के बाहर निकल के नई मोनोक्लोनल एंटीबायोटिक्स यूनिक तरीके से वायरस को डिफीट करने की कोशिश कर रही है। अब ये कितना सक्सेसफुल होगा ये तो भाई देखिए आगे आने वाले समय में ही पता चल जाएगा। ये बहुत हद तक एक ह्यूमन के जेनेटिक मेकअप पे डिपेंड करेगा, किस हद तक एक वायरस की आप कह लो you know मतलब इवॉल्व की ताकत है, किस हद तक अपने आप को एक पर्टिकुलर एंटीबॉडी के अगेंस्ट रेजिस्टेंट बनाने की ताकत है, इस चीज के जील पे डिपेंड करेगा। तो ये जो स्टडी पब्लिश हुई है जर्नल Science एडवांसेस के बहुत मल्टीपल इंप्लीकेशंस हैं। पहली बात तो India indigenous antibody based therapeutics में काफी आगे बढ़ रहा है। हमने जो नया क्लोन यहाँ पे आइडेंटिफाई किया है जिसका नाम है zero zero two S two I F two, ये अपने आप में कि इंडिजीनियस डिस्कवरी है इंडिया की। इससे ये पता चल रहा है कि कैसे हम कैपेबल हैं मोनोक्लोनल एंटीबॉडीज को बनाने के लिए। और अगर हम सार्स सी की मोनोक्लोनल एंटीबॉडीज बना सकते हैं तो हम दूसरे वायरल इन्फेक्शंस की भी बना सकते हैं। और किस प्रकार से ये ब्रॉड और potent neutralising antibodies universal vaccine design बना सकती हैं, इसके ऊपर भी इंडिया आगे आगे आने वाले समय में कह लो यू नो रिसर्च करेगा। सार्स सी ओ टू अभी अपनी हाइट पे नहीं है, बहुत हद तक हम इसके फैलाव को रोक पाए, लेकिन at the same point of time आगे आने वाले समय में सार्स सी ओ टू परमानेंट बीमारी की तरह हो गया, जैसे मलेरिया है, डेंगू है। अब मलेरिया डेंगू इतनी खतरनाक नहीं है, सार्स सी ओ टू भी इतनी खतरनाक नहीं, लेकिन कल की डेट में अगर कोरोना वायरस का सार्स सी ओ वी टू का कोई बहुत डेंजरस वेरिएंट आ जाता है तो वो फिर तबाही और मोर्टेलिटी और ये सब चीजें म-, मचा सकता है। तो कटिंग एज टेक्नोलॉजीज जिसमें मोनोक्लोनल एंटीबॉडी बनाने एक ऐसी टेक्नोलॉजी है, हमें मदद कर सकती है। फिर searching from new life form, देखिए हम जिस जियोलॉजिकल एरा में रह रहे हैं इसको बोला जाता है एंथ्रोपोसीन। ठीक है, एंथ्रोपोसीन क्यों? मतलब ग्लोबल इंपैक्ट ह्यूमंस का देखने को मिल रहा है। एंथ्रो मतलब ह्यूमंस, तो ह्यूमंस का ग्लोबल इंपैक्ट और ह्यूमन की एक्टिविटीज का इंपैक्ट हमें देखने को यहाँ पे मिल रहा है। इस ह्यूमन एक्टिविटी के चलते बाकी स्पेशीज का जो रेट ऑफ एक्सटेंशन है वो बहुत तेजी से बढ़ गया। रेट ऑफ एक्सटेंशन मतलब बाकी स्पेशीज के खत्म होने का रेट है ये बहुत तेजी से बढ़ गया। अब अलग-अलग रोग किस प्रकार से स्पेशीज इस दुनिया के मैप से एक्सटिंक्ट हो रही है, इस पे अपनी अलग-अलग राय दे रहे हैं। ठीक है ना, जैसे फॉर एग्जांपल येल एनवायरनमेंट 360 नाम की एक ऑनलाइन मैगजीन है, ये रिपोर्ट करती है कि प्रतिदिन 24 से 150 स्पेशीज खो रही हैं। तो चाहे 24 स्पेशीज खो रही हो प्रतिदिन, चाहे 150 स्पेशीज खो रही हो, दोनों ही नंबर अलार्मिंग है। अभी तक देखा जाए तो लास्ट 400 सालों में चा-, 1000 स्पेशीज ऑफ एनिमल को एक्चुअली डॉक्यूमेंट किया गया है जो कि एक्सटिंक्ट हो चुकी हैं। अब हमारे यहाँ पे कोई कंप्लीट इन्वेंट्री है नहीं एनिमल्स की और प्लैनेट्स की, लेकिन धीरे-धीरे करके हम इस इन्वेंट्री को डॉक्यूमेंट कर रहे हैं। Indian Institute of Science Bengaluru, University of Delhi, Kerala Forest Research Institute, ये सब कहीं ना कहीं नई डिस्कवरी कर रहे हैं। स्टेलर कॉन्ट्रीब्यूशंस यहाँ पे हमें देखने को मिल रहे हैं। नई स्पेशी ढूंढना आसान काम नहीं है, क्योंकि ये जो नई स्पेशी है वो कुछ ऐसी जगहों पर पाई जाती है जो ह्यूमंस के लिए कंडेसिव नहीं है। जैसे घने जंगलों में अगर आप देखो तो बहुत सारे स्नेक्स, मॉस्किटोज आपको मिलेंगे। अब इन घने जंगलों में ह्यूमंस के लिए जाना खतरे से खाली नहीं है, तो वहाँ पे आपको नई स्पेशी मिलेंगी, लेकिन वहाँ पे उस लेवल की खोज आप कर ही नहीं पाओगे क्योंकि वो बहुत इनहॉस्पिटेबल है ह्यूमंस के लिए। लेकिन पिछले कुछ सालों में देखा गया है कि चूँकि बदलते क्लाइमेट चेंज के चलते स्पेशीज बहुत तेजी से इरेडिकेट हो रही हैं, तो हमारी जो खोज है इन स्पेशीज की वो भी बहुत तेजी से आगे बढ़ रही है। जैसे zoological survey of India Kolkata ने अभी एक नई स्पेशी ढूंढी थी श्रीयू की। ये एक श्रू स्पेशीज आपको नजर आ रही है, ये नारकोंडम जो आइलैंड है अंडमान एंड निकोबार का, वहाँ पे पाई गई है। 10 सेंटीमीटर लंबा है ये श्रू।
ठीक है ना। इसको नाम दिया गया क्रोकीडूरा नारकोंडामिका, साइंटिफिक रिपोर्ट 2021 की। ये श्रू पूरी दुनिया में और, कहीं और नहीं पाया जाता, केवल नारकोंडम आइलैंड में पाया जाता है, ठीक है। एक स्मॉल आइलैंड है नारकोंडम, डॉर्मेंट वॉल्केनो भी है यहाँ पे, पूरा का पूरा डेंसली फॉरेस्टेड है। यहाँ पे बहुत खतरनाक जंगली जानवर, सांप वगैरह आपको मिलेंगे, तो एक ह्यूमन के लिए यहाँ पे सर्वाइव करना बहुत मुश्किल है। अब ये जो छोटे छोटे श्रूज है ना, ये 10 सेंटीमीटर लंबे हैं, इनके जो हार्ट्स है ना वो 1000 टाइम्स पर मिनट धड़कते हैं। और कुछ श्रू स्पेशीज तो बहुत वेनोमस है, मतलब बहुत ही ज्यादा जहरीले हैं। श्रू एक मैमल स्पेसीज है और मैमल्स में जहर जल्दी नजर नहीं आता, बट इन श्रू स्पेशीज में, कुछ श्रू स्पेसीज में जहर भी नजर आता है। तो ये आप कह लो this is a sort of biodiversity, समझ गए। तो ये जो वेनम्स पाए जाते हैं इन श्रू स्पेशीज में, इन वेनम्स के ऊपर हमारे जो इकोनॉमिस्ट मतलब इकोलॉजिस्ट हैं वो स्टडी करना चाहते हैं, क्योंकि शायद इस वेनम में कुछ हेल्थ प्रॉपर्टीज भी देखने को मिल जाए। और लाइफ फॉर्म्स बहुत तेजी से एक्सटर्मिनेट हो रहे हैं, एक्सटिंक्ट हो रहे हैं, तो कोई लाइफ फॉर्म एक्सटिंक्ट हो जाए उससे पहले जल्दी से जल्दी हम ज्यादा लाइफ फॉर्म्स को ढूंढें, जिससे ओवरऑल हम पोटेंशियल इकोलॉजिकल डाइवर्सिफिकेशन का क्वांटम जान पाएं और उसके बेसिस पे प्रॉपर स्टडी कर पाएं, एक जेनोम का सीक्वेंस बना पाएं जो कि बेटरमेंट ऑफ ह्यूमन हेल्थ में हमें मदद करेगा। बेटर ये रहेगा कि regularly updated Wikipedia list available हो। अभी के लिए ऐसी लिस्ट 100 बर्ड स्पेशीज 150 मैमल्स के लिए है, जेनोम सीक्वेंस वाली। ऐसी लिस्ट को लगातार हम लोग अपडेट करते रहें, नई नई स्पेशीज को डॉक्यूमेंट करते रहें, ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो अगर आप देखो तो जूलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया की लेबोरेटरीज ने mitochondrial genome sequence of rare mammal endemic to Nicobar islands Nicobar tree shrew को पब्लिश किया है। तो इस प्रकार से और जेनोम सीक्वेंसेस अगर पब्लिश होंगे तो अपने आप में अगर आप देखोगे तो ये ओवरऑल किसी भी पर्टिकुलर लाइफ फॉर्म के डॉक्यूमेंटेशन का एक बड़ा ही जबरदस्त तरीका है, क्योंकि जेनोम सीक्वेंसिंग से उस पर्टिकुलर स्पेशी की क्या कैपेबिलिटी है, हेल्थ सेक्टर में इसको कहां-कहां इस्तेमाल किया जा सकता है, इसको हम प्रॉपर तरीके से असेस कर पाएंगे। उस पर्टिकुलर स्पेशी के एक्सटेंशन से इकोसिस्टम पे क्या इंपैक्ट पड़ेगा, वो किस हद तक इकोसिस्टम सर्विसेज को प्रोवाइड कर सकता है, ये सब बातें हम जेनोम सीक्वेंसिंग से पता करते हैं। और ऑटोमेटिकली वहां पे किसी पॉजिटिव चीज को उठा के कोई ड्रग बनाई जा सकती है जो कि किसी और बीमारी को सॉल्व करने में मदद कर सकता है। तो ये सब बातें। फिर आ जाते हैं अपनी आखिरी तीन न्यूज़ पे, GS paper T, science and technology, fact for prelims. पहला, human brain cells injected into brains of newborn rats. तो miniature human like brain structures को ट्रांसप्लांट किया गया रैट के ब्रेन्स में, और ये स्टडी किया गया कि किस हद तक ये ब्रेन्स सिग्नल्स भेज सकते हैं और एनवायरमेंटल क्लूज को रिस्पॉन्ड कर सकते हैं। तो ह्यूमन स्टेम सेल से छोटे-छोटे ब्रेन बनाए गए और इन छोटे-छोटे ब्रेन को नए न्यूबॉर्न रेट, ये रैट पप्स में, न्यूबॉर्न रैट पप्स के ब्रेन निकाल दिए गए, नया ब्रेन ठूस दिया गया और वो ब्रेन काम करता हुआ भी नजर आ रहा है। तो ये एक प्रकार से एक थेरेपी टेस्ट की जा रही है कि ह्यूमन ब्रेन्स को रैट ब्रेन्स में डाला जा रहा है और इससे बहुत सारे जो ह्यूमन ब्रेन डिसऑर्डर्स है ना, इनको भी स्टडी किया जा रहा है इन रैट्स के थ्रू।
हालांकि अपने आप में अनएथिकल स्टडी हो सकती है, क्योंकि इससे एक ह्यूमन रैट हाइब्रिड स्पेशी भी पैदा हो सकती है। फिर अगला, floods in Pakistan highlight need for climate justice. भैया इस समर में रिकॉर्ड रेन्स हुई जिसने एक तिहाई पाकिस्तान पानी में डूब गया, 1300 लोगों की मृत्यु हो गई, वाइड स्प्रेड डिवास्टेशन हुआ, 33 मिलियन लोग अफेक्ट हुए, 3 करोड़ 30 लाख लोग। इस पर्टिकुलर डिजास्टर ने बता दिया है कि कैसे rich countries appropriate funding provide कर सकती हैं क्लाइमेट चेंज की वजह से होने वाले डेंजर के लिए। इसके लिए जो अगला United Nations climate change conference होने वाला है सीओपी 27 नवंबर में, उसके लिए बातचीत की जा सकती है। कुछ खास नहीं इस आर्टिकल में। फिर अगला, microbes in Mars makes conditions unfavourable. देखिए एंशिएंट मार्स में हो सकता है कि hydrogen eating methane producing microbes रहे हों। इस प्रकार के माइक्रोब्स अर्थ पे भी रहे हैं अर्थ के एटमॉस्फेयर को बनाने में, लेकिन हो सकता है कि अर्थ में जो एटमॉस्फेयर कंड्यूसिव बना वो माइक्रोब्स की वजह से बना, और मार्स में जो एटमॉस्फेयर अनकंड्यूसिव बना है, अनसस्टेनेबल बना, अनहेबिटेबल बना, वो भी इन्हीं माइक्रोब्स की वजह से बना। क्योंकि कंप्यूटर मॉडल्स ये बताते हैं कि मार्स में जो हाइड्रोजन ईटिंग माइक्रोब्स थे और जो एमोनिया छोड़ रहे थे, उन्होंने इतना ज्यादा एमोबिया छोड़ दिया कि वो एमीबिया ने मार्स को परमानेंटली ठंडा कर दिया और अनहेबिटेबल बना दिया, और इस हद तक अमोनिया छोड़ दिया, इस हद तक ठंडी आ गई कि जो थोड़े बहुत माइक्रोब्स मार्स पे प्रेजेंट थे वो भी मर गए उसी ठंडी के चलते, उसी मीथेन के चलते जो कि वो एमिट कर रहे थे। तो ये था आज का डिस्कशन दोस्तों, साइंस एंड टेक और करंट अफेयर्स का। I hope आपको पसंद आया। अपने व्यू पॉइंट नीचे कमेंट बॉक्स में देखे जाना, लेक्चर को शेयर और सब्सक्राइब जरूर।